जैसे कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि टैंग शैंग, जीवू और निंग रोंग रोंग हाइशन हॉल में आ गए थे और बोस आइक्सी ने उन्हें सी गॉड की स्टोरी बताई थी। वहीं दूसरी तरफ़ कुएन धोलो ने भी क्वान रेंजियो को एंजल गॉड की स्टोरी बताई थी। क्वान रेंजियो फिर एंजल स्वॉर्ड को निकालने की कोशिश करने लगती है, क्योंकि यही उसका सेवन टेस्ट था। लेकिन ऐसा करते वक्त उसे एक आवाज़ सुनाई देती है, जो उसे कहती है कि मैं तुम्हारा इंतज़ार बहुत समय से कर रही थी। जितना तुम लाइट की तरफ़ जाओगी, उतना लाइट तुम्हें ज़्यादा जलाती जाएगी। अब वहाँ हर जगह अंधेरा छा जाता है और क्वेन रेंजियो नहीं समझ पा रही होती कि आसपास ये क्या हो रहा है। वो हड़बड़ाती हुई कहती है कि तुम जो भी हो, सामने आओ। अब फिर एक लड़की आगे आती है और उस पर काला धुआँ फेंकने लगती है, जिससे क्वैन रेंजियो परेशान हो जाती है और खांसने लगती है। वो लड़की क्वैन रेंजियो का गला पकड़ लेती है और उसे दूर फेंक देती है। वो लड़की अब उसके सामने आकर खड़ी हो जाती है और उसकी शक्ल क्वैन रेंजियो के जैसी ही थी, लेकिन उसकी आँखों में कालापन था और इसने काले कपड़े पहन रखे थे। वो अब क्वैन रेंजियो से कहती है कि खेल अब शुरू हो गया है। वो एक बहुत बड़े क्लॉक मैकेनिज्म पर खड़े थे और डार्क क्वेन रेंजियो इस मैकेनिज्म को एक्टिवेट कर देती है। क्वेन रेंजियो अपनी तलवार को उठाती है और डार्क क्वेन रेंजियो के पास जाती है। डार्क क्वेन रेंजियो भी अपनी तलवार निकालकर उससे लड़ने को तैयार हो जाती है। अब दोनों में स्वॉर्ड फाइट शुरू हो जाती है और इस फाइट में डार्क क्वेन रेंजियो बहुत आसानी से क्वान रेंजियो को हरा रही थी और क्वान रेंजियो पूरी ताकत लगाने के बावजूद भी उसका बाल भी बांका नहीं कर पा रही थी। अब लड़ाई करते वक्त डार्क क्वान रेंजियो क्वान रेंजियो पर ऐसा वार करती है जिससे क्वान रेंजियो के शरीर से खून निकलने लगता है। अब वो दोनों फिर से फाइट करने लगते हैं और उनकी फाइट आइकॉनिक लेवल की है, क्योंकि क्वान रेंजियो और डार्क क्वान रेंजियो के लड़ने का स्टाइल एकदम सेम है, लेकिन फिर भी डार्क क्वान रेंजियो क्वान रेंजियो पर भारी पड़ रही है। अब वहाँ रात हो जाती है, जिस वजह से क्वान रेंजियो अब उड़ भी नहीं सकती थी। क्वान रेंजियो अपने पंखों का इस्तेमाल सिर्फ़ दिन में ही कर सकती है। क्वान रेंजियो अब अपनी फिफ्थ सोल स्किल, जिसका नाम सीक्रेट स्वॉर्ड है, उसका यूज़ करने का डिसाइड करती है। वहीं डार्क वेन रेंजियो भी सीक्रेट स्वॉर्ड का इस्तेमाल करती है और दोनों की शक्ति आपस में एक दूसरे से अब लड़ने लगती है। लड़ते लड़ते डार्क वेन रेंजियो वैन रेंजियो से कहती है कि मैं तुम्हारे बारे में सब जानती हूँ। असल में जिस मैकेनिज्म के अंदर वो खड़े थे, वो एक गोलाकार मैकेनिज्म है। इस गोलाकार हिस्से को डायमीटर ने दो हिस्सों में बांटा हुआ था और इन दोनों हिस्सों में से एक हिस्से में दिन है और दूसरे हिस्से में रात है। क्वान रेंजियो रात में नहीं उड़ सकती है और डार्क वेन रेंजियो दिन में नहीं उड़ सकती है। इसलिए क्वान रेंजियो तो डार्क रेंजियो को दिन वाले हिस्से में धकेल रही है और डार्क वेन रेंजियो क्वान रेंजियो को दिन वाले हिस्से में धकेल रही है। डार्क वैन रेंजियो को हराने का एक ही तरीका है और वो तरीका है इसको लाइट में धकेल दिया जाए। क्वान रेंजियो ऐसा ही करने का डिसाइड करती है। अब क्वान रेंजियो दिन वाले हिस्से में खड़ी है और डार्क वैन रेंजियो रात वाले हिस्से में खड़ी है। अब डार्क वैन रेंजियो भी अपने पंखों को निकालती है और उसके पास छह पंख थे।
ये देखकर क्वान रेंजियो शॉक हो जाती है। वहीं अब हम तांग शांग को देखते हैं, जो ट्राइडेंट को लेने के लिए आगे बढ़ता है और सीढ़ियाँ चढ़ना शुरू करता है। लेकिन सीढ़ियाँ चढ़ते वक्त वो अचानक से नीचे की तरफ़ गिर जाता है और पानी के अंदर पहुँच जाता है। पानी के अंदर उसे सी गॉड की बहुत बड़ी मूर्ति दिखाई देती है और वो अब उसी मूर्ति की तरफ़ जाने लगता है। ये समुद्र बहुत गहरा और बहुत ज़्यादा डेंस था। आगे चलते चलते वो मूर्ति के पास पहुँच जाता है और मूर्ति के हाथ में ट्राइडेंट रखा हुआ था और ये मूर्ति हाइशन माउंटेन्स के बीचों बीच मौजूद थी, यानी हाइशन माउंटेन्स के सेंटर पर ट्राइडेंट को रखा गया था और ये पूरा माउंटेन ही ट्राइडेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए है। टैंग शैंग ट्राइडेंट को टच करने की कोशिश करता है, लेकिन उसको छूते ही टैंग शैंग के हाथ जल जाते हैं, क्योंकि वो लावा की तरह गर्म था और टैंग शैंग उसे अपने हाथों से तो अब हासिल नहीं कर सकता है। टैंग शैंग समझ जाता है कि सी गॉड चाहते हैं कि टैंग शैंग अपनी सोल पावर का यूज़ करके ट्राइडेंट को हासिल करे। टैंग शैंग अब अपने दोनों हाथों से ट्राइडेंट को पकड़कर उसे बाहर निकालने लगता है और अपनी जी जान लगा देता है, लेकिन ऐसा करने में उसे काफ़ी दिक्कत हो रही थी और उसकी सोल अब जलने लगी थी, लेकिन फिर भी टैंग शैंग दर्द को सहते हुए उसे निकालने लगता है। अगर टैंग शैंग अब इस ट्राइडेंट को नहीं निकाल पाता है तो टैंग शैंग कभी अब ट्राइडेंट को फिर से हासिल नहीं कर पाएगा। वहाँ आसपास टैंग शैंग का ऑरा सर्कुलेट होने लगता है और आसपास का प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। जीवू और निंग रोंग रोंग भी ये सब देख रही थी और वो भी इस ऑरा को महसूस कर पा रही थी। टैंग शैंग जो ट्राइडेंट को बाहर निकाल रहा था, वो थोड़ा बाहर आने लगता है, लेकिन जैसे जैसे ट्राइडेंट बाहर आ रहा था वैसे वैसे ट्राइडेंट गर्म होता जा रहा है और इसकी गर्मी पूरे हॉल में बढ़ती जा रही है। टैंग शैंग की इनविजिबल बॉडी भी अब इसे और नहीं झेल पा रही होती है। उसे ऐसा लगने लगता है मानो उसकी सोल पूरी तरह से जल गई हो। निंग रोंग रोंग जो टैंग शैंग को इस हालत में देख रही थी, वो टैंग शैंग की मदद करने का डिसाइड करती है और वो जुई पाउ बूस्ट का यूज़ करके टैंग शैंग के पार को बढ़ाने लगती है और फिर इसके बाद ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है।